सब्सक्राइब टुखबर अपडेट और प्रेश दबल आइकोन फॉर नेवर मिस एनी नूज पाक ने किया संभावित यूद की तारी का एलान पाकिस्तान ने बंद किया कराची का एर स्पेस पाकिस्तान ने शुरू की मिसाल दागने की तैयारी जिहां पाकिस्तान ने भारत के साथ संभावित जंग का एलान कर दिया है इसके साथ ही पाकिस्तान तठाकति तैयारियों में जुट गया है पाकिस्तान सरकार ने कराची एर स्पेस को अगले तीन दिन के लिए बंद कर दिया है इतना ही नहीं पाकिस्तान दोनों देशों के तनाव के बीच अपनी तयारियों को देखने के लिए मिसाइल की टेस्टिंग भी करने वाला है जो की कराची के एर स्पेस में होगी इससे पहले पाकिस्तान सरकार में रेल मंत्री सेख रसीड ने भारत पाकिस्तान के भी संभावित जंग की तारिक का एलान भी कर दिया है बुद्वार को एक सेमिनार में मंत्री सेख रसीड ने कहा कि मैं अक्टूबर नवंबर में भारत पाकिस्तान के बिच यूद होता देख रहा हूँ और आज यहाँ पर कौम को तयार करने के लिए आया हूँ पाकिस्तानी सेना के पास जो हत्यार है वो दिखाने के लिए नहीं बलकि इस्तमाल करने के लिए है आपको बताते कि जम्मू कश्मीर में 1370 हटाने के बाद पाकिस्तान बूरी तरह बोखलाया हुआ है उसने पहले तो घूंग घूंग कर अंतराश्ट्य मंचों पर कस्मीर मसले का रागलाबा लेकिन चारो तरफ मू की खाने के बाद वो जंग की धंगी देकर भारत को दराने की साजिस रच रहा है पाकिस्तान के प्रधानमंद्री मरान खान ने तो इतना तक कह दिया कि अगर किसी देश ने पाकिस्तान का साथ नहीं भी दिया तो पाकिस्तान खून के आगरी भून तक अपनी लडाई अकेले लडेगा खिर जो भी हो लेकिन पाकिस्तान को इतना जान लेना चाहिए कि इसमें उसी का जादा नुकसान होने वाला है खबर अपडेट की रिपोर्ट